हाव रूचेंच आइकन इन एनी वान प्लास सेरीज नमस्कार दोस्तों सुवागर आप से विकात तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है वान प्लास के डिवाइस में आइकोन चेंच कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको आइकोन चेंच करना है तो इस वीडियो को आप आं तक जरू देखेगा मैं आपको शो करके बताऊंगा कि ऐसे आप जो है अपनी वान प्लास के आइकन को चेंच कर सकते हैं ठीक है वीडियो को आन तक देखेगा दोस्तों तभी आपको पता चलेग तो चलेए वीडियो को बीना देखेवे शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ऑन-लाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों आइकन जो है उसको चेंज करने के लिए जाना है आपको सेटिंग पर इस तरह के ऑप्शन मिलेगा तो नीचे आपको आजाना है ठीक है कॉस्टमाजेशन पर क्लिक कीजिए यहां पर मिलेगा आपको आइकन पैक तो में जाएए आपको हाइड्रोजेन और ऑक्सिजन के दो ऑप्शन मिल जाएंगे ठीक है कुछ इस प्रकार के तो आप सेट कर सकते सरकल में और स्क्वेर शेप में आप इसको सेट कर सकते हैं ठीक है यहां पर सिस्टेम आइकन का भी ऑप्शन है जैसी की मान लीजिए आपके आइकन को आप कुछ इस प्रकार के अकार देना चाहते हैं वह आप यहां पर डे सकते हैं ठीक है लेकिन दोस्तों यहां पर यह तो सिर्फ आइकन का शेप है ठीक है आइकन शेप यहां पर चेंच हो रहा है लेकिन आइकन चेंच नहीं हो रहा है आपको क्या करना है इस वाल प्लस की तरफ से दिया गया है तो आपको जिस भी तरह के का यहाँ पर चाहिए वह आप यहाँ पर इंस्टॉल करें तो इंस्टॉल हो जाएगा दोस्तों अभी तो यह इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों आपको वहाँ पर आइकन का पेक मिल जाएगा इसको अपन कर लेना त तो place riktinx for installing the app तो यहाँ पैफूफर आइ traitor करने का अब्सक्राइब क Towards the Churchнить तो अभी दोस्तों किया करना है यहां पर आइकन तो चेंज हो चुका है कि आइकन यहाँ पर हमने डाउनलोड कर लिया है आपका जो आइकन cohesive कुछ इस प्रकार का होगा तो आपको क्या करना है आपको यहाँ पे क्लिक करना है ए एपपलाइए मिन्म चैंज हो जाएगा वाइरल आईकन टेक भीSH चैंज हो टो आपको यहाँ पेप करके युश्सको अपफलाइए कर देना है अपने मोमाइल पे इसको जैसे यह अपडाइङ करेंगा आपका आइकन से और उसके बार मिलेगा और प्रलाइगा ऐकन मेनसर अब देखनें को सकते हैं तो दोस्तों ऑच्छा लग रहा है आप इसको इंश्टल कर सकते हैं इसका साईज आप देख सकते हैं और इंच्त करके और इसको भी अपलाई कर सकते हैं हच्टी shelters पैक है तो आप इसको भी लगा सकते हैं तो यह था दोस्तो आइकन चेंज करने का तरीका आइकनड पैक आपको इंस्टाॉल करना होगा मॉबाइल पे उसके बाद ही चेंज होगा आपका आइकन्स अमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा थैंक्स रॉचिंग